Hello friends, welcome to another episode of Shomestick दोस्तों जब बच्पन में हमारे घर में जो वाल क्लोक रहता था ना जो लकडी का बड़ा वाला और उसमें पेंडूलम लटकता था तो उसमें जब साउंड होता था तो हमें बहुत मज़ा लगता था तो वो चीस तो अभी नहीं है वो चावी वाल क्लोक जिसमें की एक चावी रहता था टाइम के लिए और एक चावी रहता था पेंडूलम के लिए तो अभी जो औरिवा ब्रेंड है उसमें ऐसा नया शोपीस वाला जो वाल क्लोक है उसमें भी pendulum system आया है और इसमें music बचता है तो चलिए इसको unbox करते हैं आपको दिखाते हैं कैसा लगता है देखें online में यह आपको 950 के करीब मिलेगा और अगर आप offline में खरीते हो तो आपको लगवाग 800 के करीब मिलेगा लेकिन मुझे पता नहीं आप जहां रहते हो वहां य केक पर में देखेंगे तो इसको जल्दी से अन्वॉक्स कर लेते हैं तो जो फॉक्स है उसको हम लोग खोल लेते हैं और वाव इसमें चार बैटरी डिया हुआ है यह औरिवा का AQ2067 मॉडल है चलिए हम लोग का जो वाल क्लॉक है वो निकल गया अच्छा इसमें एक डिसकाउंट वाउचर भी है अभी हम इसको अंदर रख देते हैं अभी ठीक है तो इसको हमने यहां रख दिये अब इसका नीचे वाला कॉवर ये दोनों कवर एक उपर वाला कॉवर ये नीचे वाल खो लेंगे तो बाहर बॉक्स में जो कलर था वो तो नहीं है तो यह वाल्ट लॉक है और यह इसका पिंडूलम है देख लीजे ठीक है अभी इसमें हमें बैटरी भी लगाना है और पेंडूलम को भी लगाना है तो इसका पीछे देखिए यहां पे चेमबर दिया हुआ है तो यहां से आप इसको खोल सकते हो तो यह इसका बैटरी लगाने का और पेंडूलम लगाने का चेमबर है तो हम ल तुप्र इसको यह पर टांग न पड़ेगा यहां जगा है अब देखिलो यहांपे सीधा है मैं और जूम नहीं कर रहा हूं DR यहां पर इसको टांगेंगे तो यह देखिए ऐसे सामने ऐसे फिल टक जाएगा और उसके बार यहां दे चार खाना दिए हुआ है एक तीन चाहु तो यहां पे हमको battery को एटश करना है तो हम जल्दी से battery को एटश कर देता हो घड़ीह को है तो देखिये हमने इसको यहां पर इसका जो sound है वो आपको मैं सुना पाओं तो देखिए दोस्तों शायद आपको सुना ही दे रहा हो इसका sound में आपको सुना रहा हो ऐसा इसमें sound आएगा तो दोस्तों इसका पीछे एक switch दिया हुआ है वहाँ इसको off on करने का भी जगा दिया हुआ है और इसका देखिए यहाँ hanging का जगा है और यहाँ पे इसका जो speaker है वो लगा हुआ है अगर आप चाहो कि आपको sound नहीं चाहिए तो आप speaker को off करने के लिए दूसरा वाला जो battery है उसको निकाल भी सकते हो इससे तो दोस्तों यह एक छोटा recap था मैंने आपको दिखा दिया इस pendulum वाल को मैंने खुझ के लिए खरीदा था तो अगर आप खरीदना चाहते हो तो मैं डीचे description में इसका link दे दूँगा वहाँ से आप इसको आसानी से purchase कर सकते हो वैसे घड़ी देखने में अच्छा है build quality भी अच्छा है और आप इसको औरिवा का है खरीद भी सकते हो इसमें एक साल का warranty दिया हुआ है तो दोस्तों व पसंद आए तो वीडियो को एक like जरूर कर देना और मिलते हैं अगले से किसी नए वीडियो के साथ